हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डबल कलर का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप Girls/Ladiesऔर बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेकर तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। चार के मल्टीपल देखिए, चार फंदे गिन लीजिए, फिर से चार, फिर से चार, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और छः सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी भी प्रोजेक्ट के लिए फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, बॉर्डर के बाद जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई है, वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। यहाँ पर मैंने लिए हैं सत्ताईस फंदे, चार छः चौबीस और उसमें तीन फंदे एक्स्ट्रा। डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा। बॉर्डर के बाद सीधी साइड पर आप अपना कोई भी सेकंड कलर जॉइंट कर लीजिए। अब जिस कलर से आपने बॉर्डर बनाया है उसी कलर से आप तीन फंदे सीधे बनाइए। इस डिज़ाइन में सारी सिलाइयाँ सीधी और उल्टी ही बनेंगी। पहले फंदे को आप स्लिप भी कर सकती हैं और बना भी सकती हैं। तो ये देखिए, एक, दो और ये तीन, तीन फंदे इस तरह से सीधे बनाने के बाद जो भी आपने सेकंड कलर जॉइंट किया है इस वाले को ऐसे ले लीजिए और इससे एक फंदा यहाँ पर सीधा बना दीजिए। ये जो चार फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करना है। तो तीन फंदे अब हम इस वाले कलर से सीधे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। फिर से हम अपना ये जो फर्स्ट वो ये वाला, ये वाला कलर है जिससे हमने एक फंदा बनाया, इससे बना देंगे। अब देखिए फिर से चार फंदे का डिजाइन हो गया, इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। ये वाला कलर लेंगे और तीन फंदे सीधे बुन देंगे, एक, दो और ये तीन। अब एक फंदा हम अपने इस वाले कलर से ऐसे सीधा बुन देंगे। फिर से तीन फंदे इस कलर से बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। अब हम अपना ये वाला कलर लेंगे और इससे एक फंदा सीधा बना देंगे। फिर तीन फंदे इस वाले कलर से बनाने हैं, एक, दो और ये तीन। फिर एक फंदा इस कलर से बनाएँगे, एक, और फिर तीन फंदे हम अपने इस वाले कलर से, एक, दो और ये तीन और ये एक फंदा अब हम इस कलर से बनाएँगे। आपके जितने भी फंदे हों, यही चार चार फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना है। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इनको आप इस तरह से इस कलर से सीधा बुन दीजिए। एक, दो और ये तीन। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड पर पूरी सिलाई उल्टी जाएगी। तो देखिए कैसे बनेगी। पहले हमने यहाँ पर तीन फंदे इस वाले कलर से बनाए हुए हैं, तो अब हम ये दो फंदे बुन लेंगे। देखिए एक और ये दो। अब दो फंदे इस कलर से बनाने के बाद अब देखिए एक ये, एक ये और एक ये, ये तीन फंदे अब हम इस कलर से उल्टे बनाएँगे। तो इस वाले को हम ऐसे लेंगे और इस धागे से एक, दो और ये तीन, इस एक फंदे को छोड़कर ये जो चार फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करना है। तो अब एक फंदा हम अपने इस कलर से उल्टा बनाएँगे और तीन फंदे इस वाले कलर से। देखिए एक, दो और ये तीन, फिर से रिपीट करना है। एक फंदा इस कलर से बनाएँगे और तीन फंदे हम इस वाले कलर से, एक, दो और ये तीन। फिर से हम अपना ये वाला कलर लेंगे और एक फंदा इसे बना देंगे। फिर तीन फंदे हम इस वाले कलर से उल्टे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। और ये देखिए यहाँ पर अब ये जो तीन फंदे हमने इस वाले कलर से बनाए होते हैं, इसके बीच वाला फंदा होता है जो हमें अब एक इससे उल्टा बुनना होता है। तो एक इधर का, एक ये हमने पहले से बनाया और एक ये, ये तीन फंदे अब इस कलर से उल्टे बुनने हैं, एक, दो और ये तीन। फिर एक फंदा हम इस वाले कलर से उल्टा बुनेंगे और तीन फंदे अब इससे, एक, दो और ये तीन। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा इस काले कलर से बुन दीजिए। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई पर फिर से हम अपने ये वाले तीन फंदे इस कलर से बनाएँगे और ये जो बीच वाला फंदा है ये इसी कलर से बनाना है। तो ये देखिएगा तीन फंदे यहाँ इस कलर से सीधे हो जाएँगे, एक, दो और ये वाला तीन। अब ये जो इसके बीच वाला फंदा है हम फिर से अपने इसी कलर से इसको सीधा बुन देंगे। तो यही चार फंदे का डिजाइन अब बार-बार रिपीट करना है। तो तीन फंदे अब हम इस कलर से बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। और ये वाला जो फंदा है अब इस कलर से बुन देंगे। तो फिर से हमारा चार फंदे का डिजाइन हो गया, इसे फिर रिपीट करेंगे। तीन फंदे इस कलर से, एक, दो और ये तीन और एक फंदा अब ये इस वाले कलर से हम बीच वाला जो है इसको बुन देंगे। और फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा, ये जो धागा आपका पीछे से ऐसे जाता है ये ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए, नहीं तो ये जो डिज़ाइन है ये बिल्कुल सुकड़ जाएगा, इस तरह से खिला खिला नहीं बनेगा। तो धागे को आप नॉर्मल रखिएगा। देखिएगा अब एक, दो और ये तीन और एक फंदा अब हम इस कलर से ऐसे सीधा बुनेंगे। तीन इस वाले कलर से, एक, दो और ये तीन और एक फंदा हम इस वाले कलर से इसको सीधा बुनेंगे। तीन अब हम इस कलर से बनाएँगे, एक, दो और ये तीन और ये जो बीच वाला एक फंदा है इस कलर से इसको सीधा बुनेंगे। लास्ट के तीन फंदे अब ये वाला जो कलर है इससे हम सीधा बना देंगे। तो तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। चौथी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे बनेगी। अब देखिए तीन ये, एक ये चार और एक ये पाँच, पाँच फंदे अब हम इस कलर से उल्टे बनाएँगे चौथी सिलाई पर। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये देखिए यहाँ पर ये जो तीन फंदे वाइट थे इसके बीच वाला फंदा लेंगे और इस वाले कलर से इसको उल्टा बुन देंगे। अब आगे हम तीन फंदे अपने इस वाले कलर से ऐसे उल्टे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए वाइट के जो बीच वाला है इसको हम इस वाले कलर से उल्टा बुन देंगे। फिर से रिपीट करना है, तीन फंदे हम इस कलर से बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। और जो ये वाला वाइट कलर है इसके बीच वाले फंदे को इस वाले कलर से उल्टा बुन देंगे। तो डिजाइन हमारा देखिए वही रिपीट हो रहा है, ये वाले दो फंदे छोड़कर ये चार फंदे का डिजाइन, ये चार और ये चार, इसी को बार-बार रिपीट करते जा रहे हैं। एक, दो और ये तीन। तीन इस कलर से बनाने के बाद ये वाला कलर लेंगे और वाइट के बीच वाले फंदे को इससे उल्टा बुन देंगे। फिर से देखिए एक, दो और ये तीन, और अब इस फंदे को इससे उल्टा बनाएँगे क्योंकि ये वाइट के बीच वाला है। लास्ट में आपके पांच फंदे बचेंगे, इनको आप इस वाले कलर से उल्टा बुनिए। तो हमारी चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को ध्यान से देखिएगा, पहला फंदा उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो एक, दो तीन और ये चार। अब हम यहाँ पर ये चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक इधर से और एक इधर से और एक ये बीच का। ये तीन फंदे अब हम अपने इस वाले कलर से सीधा बना देंगे। तो देखिए एक, दो और ये तीन। अब ये देखिएगा, ये वाले तीन फंदे छोड़कर ये जो हमने चार फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। तो एक फंदा अब हम इस कलर से बनाएंगे और तीन फंदे इस वाले कलर से, एक, दो और ये तीन। फिर से हम अपना ये वाला कलर लेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब इसे ऐसे ले जाएंगे और तीन फंदे इससे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। फिर एक फंदा हम अपने इस वाले कलर से सीधा बुन देंगे। फिर तीन फंदे इस कलर से, एक, दो और ये तीन। फिर से एक फंदा हम अपने इस वाइट वाले कलर से सीधा बुन देंगे। फिर तीन फंदे इस कलर से बनाने हैं, एक, दो और ये तीन। लास्ट में आपके चार फंदे बचेंगे, इस वाले कलर से इनको सीधा बनाइए, एक, दो, तीन और ये चार। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। छठी सिलाई है और उल्टी साइड। छठी सिलाई पर देखिए कैसे करना है। एक, दो, तीन, चार। अब एक फंदा इसमें से लेंगे और इस कलर से उल्टा बुन देंगे। तो पांच फंदे यहाँ पर उल्टे आ गए हैं और ये जो इनके बीच वाला है वो इस कलर से उल्टा बुनेंगे। अब ये देखिए, ये वाले चार फंदे छोड़ दीजिए, ये ये वाले तीन और तीन ये और एक ये, इन्हीं को आप बार-बार रिपीट करते जाइएगा। तो तीन फंदे देखिए अब इस कलर से बनाने हैं, एक और ये एक बीच वाला दो, एक इधर से हम ले लेंगे तो तीन। और ये जो ग्रीन के बीच वाला फंदा है इसको हम ग्रीन कलर से ही उल्टा बुन देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है और तीन फंदे इस कलर से उल्टे बनेंगे, एक, दो और ये तीन। और एक फंदा ये जो इनके बीच वाला है वो हम अपने इस कलर से उल्टा बुनेंगे। फिर से तीन फंदे इससे बनाने हैं, एक, दो और ये तीन। अब एक फंदा इस कलर से बुनेंगे, फिर तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन।
फिर देखिए ये वाला कलर लेंगे और एक फंदा इससे ये बीच वाला बुन देंगे। और लास्ट के पांच फंदे हम अपने इस फर्स्ट वाले कलर से जिससे हमने बॉर्डर बनाया है इसी से बुन लेंगे। तो छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। यही छः छः सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करते जाना है तो आपका इस तरह से ये सुंदर सा डिजाइन बनता जाएगा। तो चलिए इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग आपको फिर से बता देती हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए फिर से आप अपने तीन फंदे इस कलर से ऐसे बनाइए, एक, दो और ये तीन। और ये वाला जो फंदा है इसे आपका जो ये सेकंड कलर होगा इसे ऐसे सीधा बना दीजिए। यही चार फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना है। ये वाला कलर लेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब एक फंदा हम अपने इस वाले कलर से ऐसे सीधा बुन देंगे। फिर तीन फंदे इस कलर से, जैसे मैंने आपको इसकी फर्स्ट लाई बताई थी वही फर्स्ट लाई इसकी दोबारा से शुरू हो गई है। और देखिए ये जो बीच वाला फंदा है इसे हम इस ग्रीन कलर से बुन देंगे। फिर तीन फंदे इस कलर से सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब एक फंदा इस वाले कलर से, फिर तीन हम अपने इस वाइट कलर से बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। एक फंदा अब फिर से इस कलर से, इस वाइट के जो बीच वाला है। फिर तीन फंदे हम अपने इस वाइट कलर से बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। और एक फंदा अब इस कलर से, और लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे तो आप अपने फर्स्ट वाले कलर से इनको सीधा बुन दीजिए। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, ये इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। जब आप बार बार इन्हीं छः छः सिलाइयों को रिपीट करेंगी तो आपका इस तरह से ये सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.